महाराष्ट्र में मराठा और गुजरात में पाटीदारों के बाद अब राजपूतों और ब्राह्मण समुदाय के लोगों को भी आरक्षण की मांग है। गुजरात में अतिरिक्त आरक्षण कोटे के लिए समुदाय के लोगों ने ओबीसी आयोग को पत्र भी लिखा है। वहीं एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने महाराष्ट्र में मुस्लिम आरक्षण का मुद्दा उठाया है। इस बाबत उन्होंने एक वीडियो ट्वीट कर मुसलमानों के साथ नाइंसाफी का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र विधानमंडल में गुरुवार को मराठों को शिक्षा और नौकरी में 16 फीसदी आरक्षण देने का प्रस्ताव पास हो गया है। गुजरात में राजपूत समुदाय के नेताओं ने कहा कि वो कुल जनसंख्या का महज आठ फीसदी है और महाराष्ट्र में मराठों की तरह वह राज्य में आठ फीसदी रिजर्वेशन की मांग करते हैं। उधर समस्त गुजरात ब्राह्मण समाज ने ओबीसी आयोग को पत्र लिखकर उन्हें ओबीसी में शामिल करने के लिए सर्वे की मांग किया है। गुजरात ब्राह्मण समाज के मुखिया यज्ञेश देव ने कहा कि गुजरात में ब्राह्मणों की संख्या साठ लाख है, जो कुल जनसंख्या का नौ दशमलव पाँच फीसदी है। उन्होंने कहा कि बयालीस लाख ब्राह्मण आर्थिक रूप से कमजोर है, भिखारी है। उन्होंने गुजरात सरकार से एक सर्वे कराने और ब्राह्मणों को आरक्षण देने की बात कही है। राजपूत गरासिया समाज संगठन ने ओबीसी आयोग के मुखिया सुगनाबेन भट्ट से मुलाकात करके एक लिखित अपील की है। गांधीनगर जिले के राजपूत समाज ने नेता राजन चावड़ा ने कहा कि राजपूत गारसदार को ओबीसी में शामिल करना चाहिए और ओबीसी कैटेगरी में अतिरिक्त कोटा देना चाहिए।